बिहार सरकार की ओर से कराई गई जाति आधारित गणना की रिपोर्ट जारी कर दी गई है। सरकार में अपर मुख्य सचिव विवेक कुमार सिंह ने बताया कि बिहार की कुल आबादी तेरह करोड़ से अधिक है। साथ ही उन्होंने ये भी जानकारी दी कि कौन सी जाति की कितनी आबादी है। आइए जानते हैं कि बिहार में किस जाति की है कितनी आबादी। बिहार में पिछड़े वर्ग की आबादी है सत्ताईस दशमलव एक दो फीसदी। बिहार में अत्यंत पिछड़ा वर्ग की आबादी है छत्तीस दशमलव शून्य एक फीसदी। अनुसूचित जाति की बिहार में है उन्नीस दशमलव छः पाँच फीसदी आबादी। अनुसूचित जनजाति की बिहार में है एक दशमलव छः आठ फीसदी आबादी। बिहार में सामान्य वर्ग की है पंद्रह दशमलव पाँच दो फीसदी आबादी। वहीं इस जनगणना में ये भी बताया गया कि बिहार में किस धर्म की कितनी आबादी है। बिहार में हिंदू धर्म को मानने वाले लोगों की आबादी है इक्यासी दशमलव नौ नौ फीसदी। मुस्लिम धर्म को मानने वाले लोगों की आबादी है सत्रह दशमलव सात शून्य फीसदी। ईसाई धर्म को मानने वाले लोगों की आबादी है शून्य दशमलव शून्य पाँच फीसदी। बिहार में सिख धर्म को मानने वाले लोगों की आबादी है शून्य दशमलव शून्य एक फीसदी। बिहार में बौद्ध धर्म को मानने वाले लोगों की आबादी है शून्य दशमलव शून्य आठ फीसदी। बिहार सरकार ने जातिवार आंकड़े भी जारी किए हैं। इससे ये पता चलता है कि बिहार में किस जाति की कितनी तादाद है। बिहार में यादव जाति की आबादी है चौदह दशमलव दो छह फीसदी। बिहार में कुर्मी जाति की आबादी है दो दशमलव आठ सात फीसदी। बिहार में कुशवाहा जाति की आबादी है चार दशमलव दो सात फीसदी। बिहार में ब्राह्मणों की आबादी है तीन दशमलव छः सात फीसदी। राजपूतों की बिहार में है तीन दशमलव चार पाँच फीसदी आबादी। भूमिहारों की बिहार में है दो दशमलव आठ नौ फीसदी आबादी। कायस्थों की बिहार में है शून्य दशमलव छः शून्य फीसदी आबादी। बिहार में तेली जाति की आबादी है दो दशमलव आठ एक फीसदी। बिहार में मुसहर जाति की आबादी है तीन दशमलव शून्य आठ फीसदी। रविदास की आबादी है पाँच दशमलव दो फीसदी। मल्लाह की आबादी है दो दशमलव छः शून्य फीसदी। बिहार में बढ़ई की आबादी है एक दशमलव चार फीसदी। बिहार में कुम्हारों की आबादी है एक दशमलव चार फीसदी। वहीं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने जाति गणना की रिपोर्ट जारी होने के बाद टीम को बधाई दी है। उन्होंने फेसबुक पर पोस्ट किया है कि आज गांधी जयंती के शुभ अवसर पर बिहार में कराई गई जाति आधारित गणना के आंकड़े प्रकाशित किए गए हैं। जाति आधारित गणना के लिए सर्वसम्मति से विधानमंडल में प्रस्ताव पारित किया गया था। बिहार विधानसभा में सभी नौ दलों के सहमति से निर्णय लिया गया था कि राज्य सरकार अपने संसाधनों से जाति आधारित गणना कराएगी। राज्य सरकार ने अपने संसाधनों से जाति आधारित गणना कराई है। जाति आधारित गणना में न सिर्फ जातियों के बारे में पता चला है, बल्कि सभी की आर्थिक स्थिति के बारे में भी जानकारी मिली है। इसी के आधार पर सभी वर्गों के विकास एवं उत्थान के लिए अग्रेतर कार्रवाई की। नीतीश कुमार ने बताया कि बिहार में कराई गई जाति आधारित गणना को लेकर नौ दलों की बैठक बुलाई जाएगी और जाति आधारित गणना के परिणामों से उन्हें अवगत कराया जाएगा। अब देखना ये होगा कि जातिगत जनगणना के बाद बिहार सरकार क्या फैसला लेती है। ऐसी आशंका जताई जा रही है कि आबादी के हिसाब से सरकारी नौकरी में आरक्षण दिया जाएगा। अगर ऐसा होता है तो नीतीश कुमार और लालू यादव के पक्ष में पिछड़े वर्ग के वोटर्स मजबूती से खड़े हो सकते हैं और ऐसे में बिहार में बीजेपी की राजनीतिक संभावनाएं खत्म हो जाएगी। Bureau report, Qvive network.